हाय गाइस, आज की वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है क्योंकि आज मैं बताने वाला हूं कि कैसे आप अपनी वेबसाइट पर एक अच्छा खासा ट्रैफिक ला सकते हैं। इवन वेबसाइट पे ट्रैफिक ला सकते हैं और यूट्यूब चैनल पे ट्रैफिक ला सकते हैं। मैंने अपने मोबाइल में गूगल एनालिटिक्स ओपन किया हुआ है, आप मेरे मोबाइल में प्रीव्यू देख सकते हैं। ये मेरे मोबाइल है, ये मेरी ही जीमेल यहाँ पे ओपन है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। आप रियल टाइम में यूजर्स देखें, नब्बे इक्यानवे यूजर्स हैं और ये ऊपर नीचे होते रहते हैं। एक्टिव यूजर्स देखें और अच्छा खासा ट्रैफिक मेरी इस वेबसाइट पर आ रहा है। इवन आप इस मेथड का यूज करके अपने यूट्यूब चैनल पर भी ट्रैफिक ला सकते हैं। मेरा भी अभी अप्रूवल में गया हुआ है, जैसे ही मेरा अप्रूवल सक्सेस हो जाता है मेरे यूट्यूब चैनल पर भी बहुत अच्छा ट्रैफिक आने वाला है। अभी मैं बताने वाला हूं कि मैं क्या करता हूं, किन मेथड्स को फॉलो करना है आपको, सब कुछ इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो चलते हैं, सबसे पहले मैं आपको एक चीज और यहाँ पे दिखाना चाहता हूँ। तो मैं अपने मोबाइल पे आ गया हूँ। अगर आपकी वेबसाइट गूगल पब्लिशर में इस टाइप से शो होने लगी तो बिलीव मी आपकी वेबसाइट में बहुत ज्यादा ट्रैफिक आने वाला है। और हम बात भी इसकी करने वाले हैं कैसे आपकी वेबसाइट गूगल पब्लिशर में शो होगी और बिंग पब्लिशर में शो होगी, क्योंकि देखो बहुत सारे यूजर्स जो होते हैं मोबाइल में इस टाइप से न्यूज पढ़ते रहते हैं। फिर अगर न्यूज में आपका टाइटल बहुत अच्छा है, आपका यहाँ पे लाइक टाइटल के साथ साथ आपका डिस्क्रिप्शन बहुत अच्छा है, तो लोग आपकी यहाँ पे लाइक वेबसाइट में जाते हैं, आपकी फीचर इमेज अच्छी है। तो ये सब कैसे करना है अभी हम डिस्कस करने वाले हैं, कैसे हमारी जो वेबसाइट है, यूट्यूब चैनल है यहाँ पर शो होंगे। मैं बता दूं यहाँ पे यूट्यूब चैनल्स भी शो होते हैं, इसीलिए ये हम दोनों के लिए बेनिफिट है। लाइक आप यूट्यूबर हैं तो यूट्यूबर के लिए भी बेनिफिट है, अगर आप लाइक ब्लॉगर हैं तो ब्लॉगर के लिए भी बेनिफिट है। अब यहाँ पर आपकी वेबसाइट कैसे आएगी, मैं भी यूट्यूब चैनल भी यहाँ पे देख रहा हूँ, किसी ना किसी का जरूर यूट्यूब चैनल यहाँ पे शो होगा, अदरवाइज आप देखना तो यहाँ पे यूट्यूब चैनल भी शो होता है और वेबसाइट्स की लिंक भी यहाँ पे शो होती है। तो चलते हैं, सबसे पहले स्टार्ट करते हैं कि कैसे हमें सब कुछ करना है। तो मैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन पर आ जाता हूँ और बताता हूँ कैसे आपको गूगल पब्लिशर और बिंग पब्लिशर में अप्रूवल मिलेगा, और जैसे ही अप्रूवल मिलता है आपको किन टेक्निक्स को फॉलो करना, क्योंकि बहुत सारे लोगों को अप्रूवल मिल जाता है और फिर उनके फिर भी उनकी वेबसाइट पर ट्रैफिक नहीं आता। तो सब कुछ आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर देना, क्योंकि हम जो इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं बहुत ही पावरफुल इन्फॉर्मेशन होती है। चलते सीधे कंप्यूटर स्क्रीन पर और बात करते हैं कि अब आपको क्या करना है। तो गाइस मैं गूगल पे आ गया हूं। गूगल पर आने के बाद सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं, अगर आप अपनी वेबसाइट को ब्लॉगिंग वेबसाइट को अप्रूव करा लेते हैं, यूट्यूब चैनल को अप्रूव करा लेते हैं, तो आपका मोबाइल में तो आपने प्रीव्यू देखा कि आपके आर्टिकल्स कहां से होंगे। इवन आपके जो आर्टिकल्स हैं गूगल न्यूज ऐप, मोबाइल में भी गूगल न्यूज ऐप होता है, बहुत सारे लोग गूगल न्यूज ऐप से ऐप्स जो लाइक इन्फॉर्मेशन है वो पढ़ते रहते हैं, और आपके आर्टिकल्स गूगल न्यूज ऐप में भी शो होने वाले हैं। उसके साथ साथ आपने यहाँ पे देखा होगा जब आप टुडेज अपडेट डालते हो, कोई भी टॉपिक डालते हो, तो न्यूज सेक्शन में भी कुछ आर्टिकल्स होते हैं, तो आपके आर्टिकल न्यूज सेक्शन में भी शो होने वाले हैं, इवन इस टाइप से टॉप स्टोरीज में शो होने वाले हैं। अगर आप एक न्यूज चैनल से रिलेटेड ब्लॉग बनाने वाले हैं तो फिर ये आपके लिए और भी ज्यादा पावरफुल होने वाला है, क्योंकि Google news से अप्रूवल मिलने के बाद विदाउट एसईओ के भी बहुत सारे लोग ट्रैफिक लाते हैं। और इस वीडियो में मैं यही बात करने वाला हूं कि कैसे आप विदाउट एसईओ के अपनी वेबसाइट पर ट्रैफिक ला सकते हैं। किसी भी, देखो न्यूज ही जरूरी नहीं है, आपका लाइक टैक्स से रिलेटेड ब्लॉग हो सकता है, आपका लाइक हेल्थ से रिलेटेड ब्लॉग हो सकता है, या फिर कोई किसी भी टॉपिक या किसी भी निश से रिलेटेड ब्लॉग हो सकता है, आप ट्रैफिक ला सकते हैं। अब सबसे पहले आपको क्या करना है, गूगल पब्लिशर यहाँ पे टाइप करना है। सिंपली आप टाइप कर लें गूगल पब्लिशर, अदरवाइज मैंने ओपन किया हुआ है, देखो ये है गूगल पब्लिशर, इस टाइप से टाइप करें। और जैसे ही आप गूगल पब्लिशर टाइप करते हैं आपके सामने सबसे पहली वेबसाइट आती है publisher centre, Google publisher centre. आपको इस वेबसाइट पे चले जाना है। मैं बताता हूँ step by step कि आपको करना क्या है इस वेबसाइट पे जाने के बाद। अभी के लिए आप इस वेबसाइट पर चले जाएं। मैं गूगल पब्लिशर के साथ साथ यहाँ पे बिंग पब्लिशर की भी थोड़ी देर में बात करने वाला हूँ, क्योंकि देखो बिंग पब्लिशर में मैं आपको एक प्रीव्यू दिखाता हूँ। अगर आपकी वेबसाइट बिंग पब्लिशर से अप्रूव हो जाती है तो, क्योंकि बहुत सारे लोग माइक्रोसॉफ्ट भी यूज करते हैं, तो देखो अगर आपकी वेबसाइट माइक्रोसॉफ्ट से या फिर बिंग पब्लिशर से अप्रूव हो जाती है तो आपके आर्टिकल्स यहाँ शो होने लगते हैं, तो यहाँ से भी बहुत अच्छा खासा ट्रैफिक जाता है। ये ऐसी टेक्निक्स हैं, इन टेक्निक्स का यूज करके विदाउट एसईओ ट्रैफिक लाया जाता है। अगर अभी तक आपको नहीं पता था तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे कमेंट जरूर करना कि कैसी लग रही है आपको वीडियो। ठीक है, पब्लिशर सेंटर पे आने के बाद आपको यहाँ पे ऐड पब्लिकेशन पे आपको क्लिक करना है। तो चलते हैं, क्लिक करते हैं। ऐड पब्लिकेशन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको पब्लिकेशन नेम देना है। तो नेम मैं अभी के लिए अपना दे देता हूँ। ठीक है, Digital Shivam मैंने दे दिया क्योंकि वीडियो बना रहा हूँ, सो अभी मैंने ये दे दिया। वेबसाइट की प्रॉपर्टी में हम यहाँ पे सिंपल वेबसाइट की यूआरएल यहाँ पे दे देते हैं। सो जस्ट अ सेकेंड में वेबसाइट की यूआरएल कॉपी कर लूँ, देना आगे डिस्कस करते हैं। मैंने वेबसाइट की यूआरएल यहाँ पे दे दी है। फिर उसके बाद हम यहाँ पे लोकेशन दे देंगे, तो लोकेशन में आप इंडिया दे दें और फिर या फिर आप जो भी लोकेशन देना चाहते हैं, जिस लोकेशन से आप लाइक आपकी न्यूज़ है, जिस लोकेशन से रिलेटेड उस लोके, वो लोकेशन आप यहाँ पे दे सकते हैं। तो मैं अभी इंडिया ही दूंगा। ठीक है, मैंने इंडिया दे दिया है और यहाँ पे आप इसको टिक कर दें बॉक्स को और ऐड पब्लिकेशन पे आपको सिंपली क्लिक करना है। जैसे ही आप ऐड पब्लिकेशन पे क्लिक करते हैं आपके सामने ये वाला इंटरफेस ओपन हो जाता है। इस इंटरफेस में सबसे पहले आप Google news में आएंगे तो नॉट स्टार्टेड आपको शो होगा, ये आप देख सकते हैं। तो हमें इसको स्टार्ट करना है। फिर आप देख सकते हैं design brand and customize your publication for Google news app on Android, iOS और न्यूज डॉट गूगल डॉट कॉम, तीनों पर आपके ब्लॉग्स क्या है शो होने वाले हैं। तो लाइक ट्रैफिक जनरेट करने का एक अच्छा तरीका है। तो ठीक है, सबसे पहले आप यहाँ पे आ जाएं। ठीक है, इस पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे आ जाएं और इसको एक बार सेटअप कर लें। मैं बता दूंगा सेटअप कैसे करना है, पूरा step by step आपको सेटअप करना मैं यहाँ पे बताता हूं कि आप कैसे इसको सेटअप करें। सबसे पहले यहाँ पे एडिट पर क्लिक करें। एडिट पर क्लिक करने के बाद जो जो मैं इन्फॉर्मेशन बताऊं आपको वो इन्फॉर्मेशन फिल कर देना है और आप इजीली यहाँ पे सेटअप कर सकते हैं। सबसे पहले देखो बेसिक इन्फॉर्मेशन में आप अपना लाइक आपका जो ब्लॉग है, आर्टिकल है, उसका डिस्क्रिप्शन क्या है टाइप कर दें। कैटेगरी किस कैटेगरी का है आप यहाँ पे ले लें, आर्ट्स है, बिजनेस है, ऑटोमोबाइल्स है, न्यूज है, जो भी कैटेगरी है ले लें।
कंट्री वर्ल्ड वाइड है, इंडिया है, सिलेक्ट कर लें। गूगल प्रॉपर्टीज में बहुत सारे लोग कंफ्यूज होते हैं, तो उसमें अलाउ ऑल गूगल प्रॉपर्टीज रहने दें। और यहाँ पे कुछ नहीं करना है, यहाँ पे आपके गूगल एड्स जो एनालिटिक्स का अकाउंट होता है उसकी एक गूगल एनालिटिक्स की एक आईडी होती है यूए, तो उस आईडी को आपको यहाँ पे डालना है। सिंपली गूगल एनालिटिक्स का अकाउंट पे जाएं अपने, जो आपका अकाउंट है गूगल एनालिटिक्स का, और वहां पे एक यूए करके आपको आईडी मिलेगी यहाँ पे साइड कॉर्नर में। यहाँ पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है इस साइड में, जब गूगल एनालिटिक्स ओपन कर लोगे तो यहाँ पे एक आईडी मिलेगी, वो आईडी यहाँ पे आपको फिल करना है और कुछ भी नहीं करना है, ठीक है। इसको यहाँ पे करने के बाद नेक्स्ट पे क्लिक करना। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर आ जाएंगे और यहाँ पर आने के बाद देखो सबसे पहले आपको यहाँ पे फीड चूज करना है। अब फीड चूज करने के बाद आपकी वेबसाइट में आरएसएस फीड का पेज होता है। पेज पे सबसे पहले यहाँ पे आप डाल लें आरएसएस फीड, या फिर आप और कुछ भी डाल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। फिर यहाँ पे आप कुछ भी दे सकते हैं। फिर यहाँ पे आरएसएस फीड की यूआरएल देनी है। आरएसएस फीड की यूआरएल देने के लिए क्या करना होता है, सिंपली अपनी वेबसाइट का नेम टाइप करो, ठीक है। मैंने अपनी वेबसाइट का नेम टाइप किया, स्लैश फीड टाइप किया, तो ये मेरे सामने आ गया। इसको हम कॉपी कर लेते हैं और यहाँ पे कॉपी करने के बाद पब्लिशर सेंटर में आके यहाँ पे दे देते हैं, ठीक है। इसको देने के बाद आपको देखो, अगर आप अपने यूट्यूब चैनल को यूट्यूब चैनल को गूगल यहाँ से लिंक कराना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं। उसके लिए भी मैं अभी बता रहा हूं। अभी आपको सिंपली यहाँ पे ऐड कर देना है और यहाँ पे मैंने भी ऐड कर दिया। अब आप देखो यूट्यूब चैनल को भी यहाँ पे आप लिंक कराना चाहते हो, देखो मैंने अभी लिंक किया है आरएसएस फीड को। आप यूट्यूब चैनल को लिंक करना चाहते हैं, वीडियोस पे क्लिक करें। सो मैं वीडियोस पे क्लिक कर देता हूँ। नेम ने यूट्यूब चैनल और यूट्यूब चैनल को आप पूरी चैनल को करना चाहते हैं चैनल की यूआरएल है, प्लेलिस्ट को करना चाहते हैं प्लेलिस्ट को गूगल इस पे शो कराना चाहते हैं Google news पे, तो उसकी आप यूआरएल दे सकते हैं और उसको यहाँ पे यहाँ पे सबमिट कर दें, ऐड करते हैं। बिलीव मी, गूगल यूट्यूब पर भी आप ट्रैफिक ला सकते हैं अच्छा खासा। लाइक जब आपके यूट्यूब पर ट्रैफिक आएगा तो रेवेन्यू आप जनरेट कर सकते हैं। तो ये काम जरूर करें, बहुत सारे लोग नहीं करते हैं। अभी मैं लाइक इस वीडियो के बाद मैं भी यहाँ पे अपने यूट्यूब वेबसाइट का, तो मेरा जो एक वेबसाइट है जो मैं मैंने प्रीव्यू दिखाया था उसका अप्रूवल ऑलरेडी है। ये digital shivam डॉट सी ओ अभी देखिए रनिंग में मैं फिर से इसको बना रहा हूँ, पूरी वेबसाइट रनिंग में, इसीलिए इस, इसको मैं अभी मैंने नहीं डाला है, देख सकते हैं। अब मैं इसमें हिंदी ब्लॉग्स डालना स्टार्ट किया है, तो इसको भी मैं बहुत जल्दी गूगल पब्लिशर से अप्रूव कराने वाला हूँ। फिर ये करने के बाद यूट्यूब पे आप अगर आप यूट्यूब का देना चाहते हैं, देने के बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट करना है और इस पे अगर आपको इस पे कुछ क्लिक, इस पे कुछ नहीं करना है, आप इसको ऐसे ही छोड़ सकते हैं। और सबसे पहले आपको यहाँ पे वेरीफाई कर लेना है, तो यहाँ पे गो टू पब्लिकेशन सेटिंग में चलते हैं, थोड़ा सा ये भी देख लेते हैं, लोगो वगैरह भी हमें यहाँ पर अपलोड करने होते हैं।
सो, हम यहाँ पर आ गए हैं, यहाँ पे प्राइमरी लैंग्वेज हमें सिलेक्ट करना होता है और उसके बाद यहाँ पे देखो आप अपने लाइक गूगल सर्च कंसोल को जिस भी लाइक अपनी वेबसाइट है उस जिस भी जीमेल से आप इसको ओपन कर रहे हैं Google news को, उस गूगल उस जीमेल से ही गूगल सर्च कंसोल को ओपन कर लें और बस यहाँ पे गूगल सर्च कंसोल को जब आप ओपन कर लेंगे सिम पर तो यहाँ पे वेरीफाई इन सर्च कंसोल पर क्लिक करेंगे तो आपकी इस वेबसाइट ये वेरीफाई हो जाएगी। मेरा ये वेबसाइट दूसरी मेल जीमेल से है सो मेरी इससे वेरीफाई नहीं होगी, बट आप सिंपली गूगल सर्च कंसोल को ओपन कर लें। और गूगल सर्च कंसोल क्या है नहीं पता तो नीचे आप कमेंट कर देना, बता दूंगा गूगल सर्च कंसोल के बारे में। गूगल सर्च कंसोल को करने के बाद आप यहाँ पे वेरीफाई कर सकते हैं। फिर उसके बाद हम यहाँ पर यहाँ पे एडिशनल वेबसाइट्स यूआरएल में अगर आप और भी वेबसाइट्स यूआरएल डाल सकते हैं, कॉन्टैक्ट में अपना ईमेल वगैरह आप यहाँ पे डाल सकते हैं। ये सब इन्फॉर्मेशन आपको फिल करना कंपलसरी है Google news approval के लिए। फिर उसके बाद विजुअल स्टाइल्स में आप आए तो यहाँ पे अपना एक लोगो डाल दें और ये सब डाल दें। यहाँ पे डेस्कटॉप की फॉन्ट वगैरह अगर चेंज करना चाहते हैं तो चेंज कर सकते हैं, अदरवाइज ये तो आपको डालनी है स्क्वायर लोगो और रेक्टेंगुलर लोगो आपको यहाँ पे ऐड करना है, डार्क में करना है और एक लाइट में करना है। अगर आप का अभी तक लोगो नहीं है तो लोगो बना लेना, क्योंकि ये सब कंपलसरी यहाँ पर है। जब आप ये सब कर लोगे तब आप फिर से Google news ऐप में आना और ये सब करने के बाद यहाँ पे फिर से एडिट पे क्लिक करना और रिव्यू एंड पब्लिश पे क्लिक करना। अभी आप देखें जब मैंने सब कुछ कर दिया तो रिव्यू एंड पब्लिश में कितनी सारी एरर्स आ रही हैं। क्यों आ रही हैं? क्योंकि अभी मैंने देखो सबसे पहले स्क्वायर लोगो नहीं दिया है मैंने कॉन्टैक्ट में, तो मैं सब कुछ आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। स्क्वायर लोगो दे दूंगी, ये वाली एरर फिक्स हो जाएगी। कॉन्टैक्ट में जब आप नंबर वगैरह दे दोगे, जो ईमेल आईडी दे दोगे तो ये वाली प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। प्राइमरी वेबसाइट की यूआरएल में आप अपनी ही वेबसाइट की यूआरएल दे दोगे, ये वाली प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। बेसिक इन्फॉर्मेशन में जो हमने भी लैंग्वेज चूज की थी वो दे दूंगी, ये वाली इन्फॉर्मेशन फिल हो जाएगी। कंटेंट में आप अपना कंटेंट दे देना। अभी आरएसएस फीड में कंटेंट जो भी मैंने आरएसएस फीड दिया था वो चला गया होगा, देखो अभी यहाँ पे शो नहीं हो रहा। फिर से एक बार आरएसएस फीड दे देना तो यहाँ पे कंटेंट भी शो हो जाएगा। और यहाँ पे डिस्क्रिप्शन दे देना, डिस्क्रिप्शन भी यहाँ पे जो भी हमने थोड़ी देर पहले डिस्क्रिप्शन के बारे में बात की थी यहाँ पे हमने नहीं दिया था तो डिस्क्रिप्शन भी दे देना, तो सारी प्रॉब्लम आपकी फिक्स हो जाएगी और यहाँ से आप पब्लिश कर देना। मैंने आपको लाइव बताया कि आपको सब कुछ कैसे करना है Google news पे अप्रूवल के लिए, और मैंने बहुत सारी वेबसाइट्स को Google news से अप्रूव कराया। अगर कोई भी प्रॉब्लम होती है आप नीचे में कमेंट कर देना, हम आपकी बिल्कुल डेफिनेटली हेल्प करेंगे। अगर आप हमसे डिजिटल मार्केटिंग सीखना चाहते हैं, क्योंकि हमारा डिजिटल मार्केटिंग का कोर्स एडवांस लेवल पर होता है, तो आप हमें नीचे दिए गए नंबर पर हमें वहां पे भी हमें कॉन्टेक्ट कर सकते हैं और हमसे गूगल मीट पर लाइव डिजिटल मार्केटिंग सीख सकते हैं। अभी बात करते हैं, ये जो हमने बात कर ली Google news की, तो फिर हम बिंग की बात भी थोड़ी बहुत कर लेते हैं, क्योंकि बिंग भी गूगल की जैसा ही है, उस पर भी बहुत सारा ट्रैफिक है, माइक्रोसॉफ्ट पे भी बहुत सारे लोग आते हैं। तो चलते हैं एक बार बिंग पर। ठीक है, मैं माइक्रोसॉफ्ट पे यहाँ पे आ चुका हूँ और यहाँ पे आने के बाद आपको सिंपली यहाँ पे टाइप करना है Bing publisher centre, Bing news publisher और या फिर पब्लिशर सेंटर भी आप टाइप कर सकते हैं और इस पे हमें आ जाना है। बिंग न्यूज पब्लिशर पे आने के बाद आपको सबसे पहले वेबसाइट मिलेगी बिंग न्यूज पब हब, तो आपको इस पे क्लिक करना है।
तो हम इस इंटरफेस पे आ गए। इस इंटरफेस पे आने के बाद यहाँ पे कुछ स्टेप्स लिखी हुई हैं। सबसे पहले आपको इन स्टेप्स को फॉलो करना है। सबसे पहले आपने ये वाला कर लिया है, इसमें बिंग वेबमास्टर टूल की गाइडलाइन और बिंग वेबमास्टर टूल से वेरीफाई करा लेना। इसका मतलब क्या होता है, Bing webmaster tool, Bing webmaster tool mean जैसे गूगल का होता है गूगल सर्च कंसोल, यहाँ पे बिंग वेबमास्टर टूल होता है, तो यहाँ से आप वेरीफाई करा लेना। फिर यहाँ पे वही रिव्यू के लिए जाती है और फिर यहाँ पे आपकी जो भी लाइक अगर आपकी रिव्यू में आपकी पब्लिक हो जाती है तो फिर आपके जो आर्टिकल्स हैं जो बिंग पर लाइव शो होने लगते हैं। तो ये एक बहुत अच्छा एडवांटेज है, अगर आप बिंग से भी अप्रूवल करा लेते हैं तो डायरेक्टली आपके बिंग के जो इंटरफेस होता है, डैशबोर्ड होता है, वहां पर आपके आर्टिकल शो होने लगते हैं। आज हम गूगल पब्लिशर के बारे में पूरी डिटेल में बात करी, बिंग के बारे में हम पूरी डिटेल में बात नहीं करेंगे क्योंकि आगे आने वाली वीडियोज में हम बिंग के बारे में बात करेंगे। अगर आपसे बिंग की लाइक यहाँ पे बिंग का आगे अप्रूवल नहीं होता है, आपको कोई प्रॉब्लम आती है गूगल में या बिंग में, तो आप हमें नीचे कमेंट कर देना। और अगर आप चाहते हैं कि बिंग के लिए भी मैं एक स्पेशल वीडियो बनाऊं तो आप हमें वीडियो के नीचे कमेंट कर देना कमेंट बॉक्स में, क्योंकि अगर मैं बिंग का यहाँ पे बताने लगा तो बिंग का अप्रूवल का प्रोसेस थोड़ा सा और लॉन्ग है, तो फिर बहुत ज़्यादा टाइम हो जाएगा। नेक्स्ट वीडियो में आप एक बार ट्राई करें, नेक्स्ट वीडियो नहीं होता है तो आप हमें कमेंट कर देना, डेफिनेटली मैं बोल रहा हूँ कि यहाँ पे आपके लिए वीडियो लाऊंगा। Thank you guys, thank you watching this video. और गूगल से सबसे सबसे ज्यादा ट्रैफिक गूगल पे है, तो सबसे पहले गूगल पर ही ट्राई करें, इसीलिए मैंने गूगल सबसे पहले प्रायोरिटी दी है। तो गूगल पर सबसे ज्यादा ट्रैफिक है, इसलिए गूगल पर सबसे पहले ट्राई करें और फिर गूगल पे हो जाता है तो बहुत ही अच्छी बात है, आपकी वेबसाइट पर ट्रैफिक आना स्टार्ट हो जाएगा। Thank you guys, thank you watching this video.